नमस्कार मैं गौरी और आप देख रहे हैं सीनी उस भारत वक्तोच का है अलिगर्ड बुलिटिन का अलिगर्ड के बुलिटिन में बात होगी अलिगर्ड की खास खबरों पर बताएंगी कैसे अलिगर्ड में शिवाला चौकी शेत्र के गाउं में किशोरी के साथ तो युवक के दोरान बसों में हुआ टकराव और जिलाक कलेक्टर पर आज सर्वी समाज कल्यार समिती के पतदिकारी ने जल समस्या को लेकर एसीम को सौपा ग्यापन तमाम खबरों पर करेंगे विस्तार से चर्चा किशोरी ने शनिवार को खेर पुलिस को लिखित प्रार्थना पत्र दे कर मदद की गुहार लगाई है खेर पुलिस पूरे मामले की जांच परताल में जुटी है और उसको क्या नाम है लड़की का लड़की का पता का नाम का निवाजी है प्रातना पत्र जि नाट आपको ददिया हूँ अपको आपने तराता पकत्र दिया कोई पुलिसने क्यास रहा रहे चाहिए फिलिस ने क्या सवसंदियां आपको पुलिसने के आशोसंदियापको छो क्या हुए करयाे न ही आई नियुदक administ certified पढ़ास कि लगे हैं तो हमारी मम्मी आप थी नहीं पढ़ास पर में नहीं जिसी करने लगा है अलिगर से सीनू समवदाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट अलिगर एम्यू प्रशासन ब्लॉग पर आज पर युनिवर्सिटी चात्रो और प्रॉक्टर टीम के बीच धक्का मुक्की हुई ग्यारवी कक्षा की प्रवेश परीक्षा में से इस्लामिक हिस्से को हटाए जाने के खिलाफ आज पिर एम्यू चात्रो ने युनिवर्सिटी लाइब्रेडी कैंटीन से लेकर प्रशासन ब्लॉग तक पैदल मार्च किया उनका कहना है कि आज हम कंट्रोलर से मुलकात करके ये जानने आए हैं कि प्रवेश परीक्षा में से जो इस्लामी हिस्सा हटाए गया है उसको वापस कब लिया जा रहा है और उसमें क्या चल रहा है लेकिन हमें प्रशासन ब्लॉक में दाखिल होने नहीं दिया गया प्रॉक्टोरियल टीम ने गेट पर ही रोका है जिससे चात्रों में काफी आक्रोश व्याब थे और मिलने को लेकर चात्र और प्रॉक्टर रियल टीम के बीच काफी कहा सुनी भी हुई बिस्मिल्ला रोहान रहीं देखिए हम जो मुद्धा चल रहा है उसी मुद्धे को आज अलहम्दोहिल्ला यंग स्ट्वेंट्स ने उस मुद्धे से अवेर हुए वो मसला जो चल रहा था उससे अवेर हुए और वो हमारे साथ में आये सवाल सिर्फ इतना सा है कि जब अके एक्ट को वॉयलेट किया तब आपने यह नहीं सोचा था कि आप एक्ट को वॉयलेट कर रहे हैं यह बिल्कुल एम्यू एक्ट के खिलाफ वर्दी काम हुआ है पावर अफ दा यूनिरस्टी पॉइंट नमर फाइव फाइव का टू ए टू बी सी यह तीनों ही पॉइंट य यह मकाना तर्क है कि जो बच्चे हमारी उनुस्टी का हिस्सा नहीं हम उनको कैसे प्रमोट करा सकते हैं उनको कि हम सिलेबस डिसाइड कर सकते हैं वो सिलेबस है जो एक भाई चारा प्रमोट करता है वो सिलेबस है जो दो गहर मजब के लोगों के दरमयान अंडर्स्टेंड करने का हमारा मुतालबा था लेकिन हमें बताया गया कंट्रो साब है नहीं अभी एक-दो दिन के लिए शायद नहीं है और तो प्रॉक्टर साब ने हमसे कहा कि वह जैसी आएंगे जैसी मीटिंग होगी हम आपको अपडेट देंगे और जो भी प्रोसीडिंग उस पर चल रही एकडमिक काउंसिल के अदर आपगाएट मेंउउ कॉट के अंदर 11-12 मिमर्स होते हैं इस्टुएरंट रिपेजिंटेटिव और एक प्रेस्टिण होता है तो चुकि एमियुकर रिपेजिंटेशन नहीं है और ये अपनी मनमानी कर रहे हैं तो मजबूरां ये अब जिम्मे कि बगाईर स्टुएंट की मरवी कि देखे आज जो लड़के आये थे वो पंटूलर साब से मिलने आये थे और वाइशांसर साब मैडम से मिलना आये थे तो बैसिकली देखे लड़कों को यह चीज जानना का हक है कि वो जाने की आखिर कार अब तक इस मसले में क्या से देनी पा रहे हैं पिछले 15 दिने से लगातार लड़के यह परिशान हो रहे हैं और वाइशांसर मैडम के सामने यह बात रखी भी जा चुकी है लेकिन अभी आपने देखा होगा कि सैकरों की तादाद में लड़के आये बात करना चाहिए आप कंट्रोलर साब जो है वह कंट्रा है और उस वक्त पे उन्होंने मुतमाइन किया है लड़कों कि अगले तीन दिन के अंदर में वो एक वक्त देंगे जिसमें वो जो कमीटी बनाई गई है रिव्यू कमीटी वो उसका रिपोर्ट जो है कंट्रोलर साब और वाइशांगर मैडम के सामने डिप्रेजन किया जाएगा और उसके बाद एकेडमिक काउंसिल की मीटिंग जो होगी उसमें इस चीज़ को रखा जाएगा और इंशालला अगर ये चीज़ इंडोस्लामिक का जो पोर्शन हटायाने की जो बाते चल रही है इसको ये रिवॉक करे और विड्रॉ करे और अगर ऐसा नही यह था कि काफी वक्त गुजरके आया है जो मेमोरेंडम दिया तो कोई कारवाई नहीं हो रहिए कि तो किसी तरिका कर रहिए तो कि अपडेट करेगी कब रिजल्ट आगा है कुछ पता नहीं था एक इंडिफिनेट टाइम के लिए चीजेओं को हैंक कर दिया गया था तो वहीं स्टुडेंट थे कि यहाँ पर आकर पता करना चाहरे थे कंट्रोलर से मिलना चाहरे थे वीसी म और प्रॉक्टर साब से बात हुई उन्होंने कहा है कि दो एक दिन के अंदर इंशालला वो एक टाइम इस प्लैन बता देंगे कि कब तक इन्शालला यह रिपोर्ट सब्मिट हो जाएगी तो उसके बात हुई थी उसके बाद आगे किसी से मुलाकात नहीं हुपाई है अब तल्वा युनियन के नहीं पदर भी रहें क्या कहना चाहते हैं क्यों फटाए गया है कभी निसाब से इसमामीट अगर यह निसाब से हटाया गया है तो यह बिल्कुल गलत है मैं इसकी मजब्मत करता हूं और मैं उमीद करता हूं कि जो रुवियू कमिटी बनाई गई है क्योंकि पहले हटाया जो क्या है वाई चांसलर मैडम की नौलेज में नहीं था उनके टर्म शुरू होने चाहले इस चीज़ को हटा दिया गया है मैं उमीद करता हूं नहीं वाई चांसलर से के वो इसको रिव्यू करा के दुबारा से इसको एट कराएंगी देखिए ऐसा ह कहना है कि जो है जो ग्यारवी किलास में कमटेटिव टेस्ट होता है उसमें कुछ जो सिलेबस है उसको बतला गया है हाला कि इसका यह नाम कुछ और ले रहे हैं कि यह कर दिया गया वो कर दिया गया है लेकिन हकिकत यह है कि सिलेबस में कुछ तर्मीम हुआ था जैसे ही यह बात मनजरे आम पर आई और कुछ लोगों ने स्टेक होल्डर्स ने अपनी इपनी जो है राइटिंग में अपनी इपनी चीजों को रखा इन्वस्टी के साथ इन्वस्टी की इंतजामिया ने उस बात का नोट लेते हुए फौरण उस मैटर को कंट्रोलर को रिफर किया और यह कहा कि जो भी लोगों की शिकायत आ रही जो कंसन ख़चात आ रहे हैं राइटिंग में उन सब को ले करके इन्वस्टी के जो जिम्हेदार लोग हैं उनके इसके मस्वरा किया जाए और मस्वरा करने के बाद में जिस प्रॉसिस के थरोब पहले हुआ था उसी प्रॉसिस मैडम वाइस देखें अब यह यह अलग बात है वो कह रहे है कोई भी जो डिसीजन होता है मैं नहीं समझता हूं कि सलेवस का डिसीजन जो है अकडमी कॉंसी जा किसी बाडी के बगएर फैसले के हो जाए जो भी हुआ लेकिन वहराल मैडम ने यह कहा है कि जिस प्रॉसिस के जो भी फैसला करेगी उसके हिसाब से आगे यह चीजें ते होंगी यह बाते लड़कों को बता दिए और इसमें काम भी हो रहा है आज ही कंट्रोलर साब में मुझसे बताया कि और वाइस शांसरा आफिस में बढ़ करके बताया कि उन्होंने एक लेटर लिखा है इसमें क्या हो सकता है उसमें से कुछ लोगों की राए आ गई है अभी कुछ लोगों की अवेटर है जैसे वह चीजें आ जाएंगी तमाम चीजों को फिर जो है वह कमेटी के साबने ले जाए जाएगा कमेटी अपना उसको कंसीडर करेगी और फिर वो मैटर एकड़मी कि जब आप ये कह रहे हैं कि साब एक बड़ी तर्मीम हुई है जो नहीं होना चाहिए लहाजा ये तमाम सारी चीजों पर पूरी तरीके से घौर किया जाएगा कि क्या हुआ कैसे हुआ अब क्या होना चाहिए ताकि आगे चल करके ये दिकतें ये परिशानियां लड़कों को या इन्वस्ति के सामने या इस शीकहोजडर्स को ना ना पढूझा पर गहाज़ा ये एक मामिला है संजीदा मामिला है इसको संzinhoजीदगी के साथ सोचा जा रहा है और इस पर काम हो रहा है और मैं समझता हूँ कि एक बहतर रिजल्ट आएगा इस पर लिए जाना यहां तरीके नहीं बिल्कुल लिया जाएगा क्यों नहीं अक्षिन दिया जाएगा अगर आप इस तरीके की हरकत करेंगे वह आपके ख़दसात आपके कंसर्ण आपकी सिकायत अपनी जगा उसको एक्जामिन कर रही वह यानि मैडम वाईशांसे से मुलाकात हो गई कंट्रोलर मुलाकात हो गई है बार बार अब हो जाना हर एक यह फैसला एक दिन में आजाएगा इट टेक टाइम तो जो टाइम होगा उस टाइम के अंदर सारी चीज़ें आएंगे और अच्छे डंक से किया जाएगा उमीद यह है कि जो कुछ भी फैसला होगा एकडमी कांसिल के प्रकासिब होगा जाएगा थोड़ा सा वेट करना चाहिए रोजाना आकर के दस लोग आकर के खड़े हो जाते हैं यही दस लोग है पूरी इन्वस्टी के अंदर आपने एक बात रख दिया इन राइटिंग में रख दिया उस राइटिंग पे काम हो रहा है आपको यकीन क कि सब जूड बोलने हैं यह घलत तरीका है ना यह इंडिसिप्लिन के खिलाफ है यह देखिया इसके बारे में नहीं मालूँ पिर बात यह है कि इंतजामिया जूट क्यों बोले कि इंतजामिया जूट देखिया ऐसा है कभी कोई चीज़ अगर मान दिये हो गया कोई हमारे ह हमारे जबान से कोई चीज निकल गई काम तो हो रहा है ऐसा तो नहीं कि उस पर कुछ नहीं हुआ है अगर मैं यह कहिदूं कि तीन दिन के अंदर यह काम हो गया तो इसमें कौन सी जूट की बात हो गई कभी-कभी ऐसा होता है आप आपने कहा कि मैं पांच पैट में आ रहा है अलग चीज है आपका कंसर अलग चीज है उसको इनवस्टी ने इंटर्टेन कर लिया है उस पे इनवस्टी काम कर रही जो जापता कानून तरीका वसूल है उसके हिसाब से काम होगा यह प्रेसर बना करके कोई काम नहीं होगा इस इनवस्टी के अंदर प्रेसर से काम नह दी कचोडी की ठेल और बाइक में भारी नुकसान हुआ बाइक बस के नीचे फस गई बाइक स्वामी धकेल पर खा रहा था कचोडी बस की टक्कर मारते ही मची अफरा तफरी बड़ा हाथसा होने से टल गया बतादे कि स्थानिये लोगों ने बस के ड्राइवर को पकड़ कर जम कर पीटा प्राइवेट बस ड्राइवर को पीटने का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है सूचना पर पहुंची पुलिस ने भीर को समझाते हुए ड्राइवर को ठाने भेजा महीं पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है घटना थाना क्वार्सी चौ जाते हैं जज़र लाइन तारों के सहारे पर सप्लाई किष्टों पर सांस ले रही है एक महा से यही लाइट का आथ मिचोली का खेल चल रहा है गर्मी के मौसम में बच्चों और बुज़ुर्गों की हालत गंभीर बनी हुई है यहां नहीं कोई विद्द विभाग जीवन यापन करेंगे शेत्रे लोग विद्द विभाग की सही सप्लाई ना देने के कारण परिशानी का सामना कर रहे हैं दिन हो या रात लाइट विवस्था चर्मर आ गई है शेत्रे लोगों का कहना है कि शहर में हर जगा एल्टीरी लाइन बिच रही है मगा लाइट व तर्वस्या यह है कि मेरे घर पे कम से कम आठ दिन हो गए आठ दिन से नहीं बिजली आईए और नहीं पानी है मेरे घर मैं नल पैसे भर के लाता हूं हैंड पंप से और बीवी बच्चे मेरे बीमार चलें चार पार दिन से उन्हें डायरी आखो चुगा घर्मी की वेज़े वेज़े बच्ची को भी डायरी आहीं हो चोगा मेरी जिसकर डिखा लाया बच्ची को डोक्टर ने रहाइडरेशन की बताया जैसे कर दो करते हैं कभी काम चल तो रहा है और कभी यह कहते है कि हमारे आदिकारी पहुंच रहे हैं पर रात तक कोई नहीं पहुँचता तार सुलीसार यह नहीं कि नहीं उठों कि थोल्गा है only कोई सवाज में इस कर हीयां वे तक बगाना कुछिन हुआ से उनलएदन और सुलीय। कि अधिकारी कोई सुनवाई नहीं कर रहे है उपर भी कोई सुनवाई नहीं आपर आम जनता की उस अधिकारी संग्यान ने और यहां का रजानगर का देखें आके कि यहां पर लाइड वेट सा क्या चल लेए कि यहां बादा रजानगर में रायट का मामला बहुत थरार चल दा है पिछले आठ दिन थे लोगबाद परेशा ने जजजर लाइने हैं यहां पर दिन में रात में लाइड दस मिनेट पांच मिनेट आती है और बहुती जग है तो गलिन में जाती भी पहुंच भी न पार रही है तो जो अधकार यह इसका जो हमारे हैं यहां का जही है यह और अधकारी है जब यह काम ना कर पा रहे हैं तो फिर उच्छा अधिकारी इंते काम कराया है कि जिसमेजे से करें संग्याल ने इनके खिलाब के बाइक क्यों है यह रहा है एक साल पिछली एक साल पर अब तक हमने लिखत में भी सिकात करी एक साल में अब तक कोई कशर्ण यह कोई काम है का कर नहीं गूरा अधर दूसरी बात किसी गली में चाल लटा है और उसमें दो लान दो लटा हो लगने सौचा मीतर की के लिटी पड़ी है तो कम संकम हर गली में लटा हो और लोगन की जो केवल हैं जो सोसा मीटर की ये खतम कराई जाए और हर गली में नगल नगम में आने के बाद अब हर गली में लट्था लगना चाहिए और लोगन को सुद्धा मिलनी चाहिए जो कि गर्मी है तो यहां कोई कि अब कि है क्ह अचाहिए और मिज्था कारवाई करने नहीं करते तो फिर हम लोग जांगे हाक आझ यहां कघ्टे हो पहर आदम्हीं होके काम नहीं होता है तो फिर हम लोग चीफ साफ़ पाज जांगे अंदोलन के लिए अलिगर से सीन्यू समवदाता संजीफ शर्मा की रिपोर्ट अलिगर क्रांतिकारी संगठन आप और हमके पदादिकारी ने वार्ट 63 श्याम नगर में दूशित पानी की समस्या का समधान की मांग को लेकर एग्यापर नगर आएक्तु को सौपा जलाद धक्षु गौरफ सैनी ने कहा कि वार्ट 63 महला श्याम नगर अलिगर की जटल समस्या को लेकर क्रांतिकारी संगठन आप और हम राष्टिय ब्रिश्टाचार अपराद मुक्ती संगठन द्वारा श्याम नगर की समस्या के समधान को लेकर ये ग्यापन पत्र दिया जा रहा है वार्ट 63 में काफी दिनों से घर के नलों में दूशित पीने का पानी आ रहा है जिसके चलते गर्मी में बीमारी फैलने का अधिक डर बना रहता है जिसको लेकर कई बार वार्ट मेंबर से कहा उनका कहना है कि दूशित पानी को लेकर अधिकारियों को बताया ले मेरा नाम गौरफ सेनी है जिला अद्यक्ष आप और हम राष्टेव रष्टाचार अपराद मुक्ति संगटन श्याम नगर बाड नमबर 63 में काफी दिनों से गंदा पानी आ रहा है और इस टाम घरमी का माहुल है बीमारीयों के खत्रे हैं श्याम नगर और पान दरीवा काफ अन्होंने भी अश्याम दे दिया लेकिन उपर के लिए उन्होंने बोल दिया तो आज हमने अपर आइप साब को या पंदिया है और उन्हें सफ्टे वरक टायम दिया है अब या आपके बढ़ना पानी की समस्या नहीं सहुर होती है तो क्या कबा मठाए हमारा संगटन धरन मिलने का थह उन्होंसे बोलने का यहां फिर में इस दूसित पानी जो और है क्या मतलव में हासा देने की अपील सब्सक्राइब करने के लिए आगे रहेगा सब्सक्राइब करें दो महिने नहीं सुनेंगे तो उपर तक उनकी खवर की जाई है उन्हों ने दिया हमको सब्सक्राइब करेंगे हमने भी उनको बोल दिया है कैसा रगा सब्सक्राइब करेंगे उनके लिए भी समस्या का समाधन करेंगे बोल दिया है उनको लोगों के लिए अलिगर से सीन्य समधाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट जलालिगर के ग्रामों में भूमिकद बॉटर पाइपलाइन डाली जा रही है जिसका उदेश्य प्रतेग घर को पानी उपलब्द कराना है इसी कारे के दौरान जिन गाउं में सडके सीसी रोड इंटर लॉकिंग आ रहते हैं जिसके कारण गाउं की नर्की अस्थिती हो गई है जिन गाउं में पानी की दिक्कत नहीं है जलस्तर ठीक है उनमें भी वह सडकों को बरबाद कर कारे करा जा रहा है जिसकी भरपाई नहीं की जा सकती अताम ग्रामिन उप्रोक्त कारे से असंतुष्ठ हैं और धेर, नगला, अकुसी, नगला, रोशन, नगला, लामी, सिंह, आदी, नहर के बिलकुल निकट है इन गाउं में उक्तकारे को ना कराये जाए इन गाउं में जलस्तर बहुत अच्छा है पीने के पानी की कोई कमी नहीं है पानी मीठा वा पीने योगे है जिन गाउं में पानी का संकट है उन गाउं में उक्तकारे को कराया जाए जिन गाउं में कारे चल रहा है उन गाउं में वाटर पाइपलाइन की वज़ा से सडक इंटरलॉकिंग वो खाड़ कर बरबाद कर दी गई है उन्हें सही कराया जाए नल कनेक्शन की अनिवारता खत्म हो, कारे शुरू होने से पूर्व सम्मद्द गाउं के निवासियों की सहमती ली जाए, सडकों की विडियोग्राफी कारे से पूर्व और कारे संपन होने के बाद कराई जाए गड़े बन्दनी किये गये हैं, तो हम नहीं चाहते हैं, हमें नहीं कनेक्शन चाहिए, तो हमारे पांच उत्री मांगों के लेके हम आए हैं, और यहां हमारा ग्यापन है, जो कोई जाहते है वहाँ इस काम को कराईई और यह पैसा है बच्चे गर्मी रहते हैं उसके लिए लगाईए स्वास्त पर लगाईइए हमारे अलिगर से सीनु समवदाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट ब्रह्मान के प्रतम पत्रकार देवरिशी नारंज जैनती समारो विश्व सनवात केंद्र महानगर ब्रच प्रांत के तत्पाधान में रामगार टूडिस्ते देखोटल में मनाये गया कारकर में विशिष्ट अतिती कुमार अतुल संपादक मुख्य अतिती चंदुशेखर कुलपती राजा महेंद्र प्रताप राजे विश्वद्याले अध्यक्ष सरदार भूपे इंद्र सिंग एवं मुख्य वक्ता कृपा शंकर वरिष्ट संग प्रचारक संयुक्त शेत्र प्रमुख राष्टिय स्वैम सेवक संग रहे, सर्प्रतम नारढ्र जल्टी कारकरम का शुभारम भारत माता एवं नारढ्र मुनी के चित्र के समक्ष चित्र के सम्मुख दीप्रज्युलित कर किया गया, जिसकी भूमिका पूर्ववरिश्वपत्र कार सुरैंदर शर्मा द्वारा रखतेवे कहा गया कि सभी को नारत पुरान का ध्यान करना चाहिए संगीत्रेखा गडित का विकास बहुत सारी विधाओं की जौनकारी पुराण में दी गई है नारध种 Chamber के ल78 ले रहा था जीवन पत्रकारू के लिए पत्रकार्ता के विकास के लिए समर्पित हैं। संग के सरसंग चालक डॉक्टर मोहन भागवत ने भी पत्रकारू के माध्यम से अपनी बात रखते वे कहा था कि शम्शान एक होना चाहिए, समाज का पूजा अस्थल एक होना चाहिए, समाज की जल वेवस्था एक होनी चाहिए, कोई भेदभाव समाज में ना रहे। गुषू चमाज केंदर तरचार दुगा की होर से यह कारीकम किया जाता है। जन जन नागरी तक पहुचना चाहिए इसलिए हर बर से यह कारकम नारज जी की जहिसके पर किया जाता है अलीगर से सीन्यू समवदाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट फिलाल के लिए अलीगर बुलिटन में बस इतना ही देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रही है अपसी नियूस भारत